Hey hello everyone, welcome back. आप सभी का वापस से स्वागत है wifistudy पे, which part of Unacademy. Please confirm कर दें आप लोग कि आप सभी को वीडियो क्लियर जा रही है नहीं, ताकि हम लोग स्टार्ट कर पाएं। फटाफट से एक बार कंफर्मेशन दे देना बालक सब। देखो कंफर्मेशन देने के ना बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे तुमने सेशन लाइक करना शुरू कर दिया, सेशन को तुमने शेयर करना शुरू कर दिया, तो मुझे समझ में आ जाता है कि अच्छा हाँ, मतलब मेरा सेशन जो है वो लाइव जा चुका है। चलिए फटाफट से सारे लोग एक बार कंफर्म करो जल्दी से। Hello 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 everyone. Okay चलिए, तो I hope सारे लोग जो हैं वो आ चुके हैं, ठीक है, क्लियर। Thank you guys. तो मैं हूं आपकी अपनी एजुकेटर Divya Tripathi, और जैसा कि हमने ये सीरीज स्टार्ट किया है थ्योरी क्लास, तो मुझे पता है ऑब्वियसली कि तुम लोग का इंटरेस्ट थोड़ा सा इसमें कम रहेगा थ्योरी क्लास में। तो थ्योरी क्लास में जैसे कि हमने स्टार्ट करा है और हम पढ़ रहे हैं medieval history को, ठीक है। तो कल हमने पढ़ाया कि आखिर ये जो medieval history का जो ये टाइम पीरियड है ये स्टार्ट कैसे हुआ, क्या क्या इसके पीछे के रीजंस रहे थे, कैसे तुर्क ने सबसे पहली बार तुर्कों ने आक्रमण किया। मैंने आपको कल डिफरेंस बताया था कि तुर्क के बीच का डिफरेंस क्या है, आ, मुस्लिम के बीच का डिफरेंस क्या है, और अरब्स आए थे तो ये कितने लोग आए थे और इनमें से पहला शासक कौन था जिसने आक्रमण किया था, पहला तुर्क शासक कौन था और पहला मुस्लिम शासक कौन था, ठीक है। मैंने आपको उन चीज़ों के बारे में बताया है। आज हम प्रोसीड करेंगे। कल हमने पढ़ा कि घौरी की मृत्यु हो जाती है। किसकी? गौरी नहीं, घौरी की मृत्यु हो जाती है। हिंदी में आप उसे गौरी गौरी बुलाते हैं, बट it's Ghori, ठीक है। अगर उर्दू शब्द का आप इस्तेमाल करते हैं तो घौरी की मृत्यु होती है और वहां से उसके पीछे जितने भी उसने अपने गुलाम छोड़ के रखे थे वो यहाँ से उसका राजपाट जो है ये वो लोग संभालेंगे। तो वहां से आज हम पढ़ेंगे कि आखिर कैसे कैसे क्या क्या सिचुएशन हुए। तो बढ़ते हैं आज आगे की तरफ। ओके, प्रैक्टिसिंग एडवोकेट, उसके साथ ही आप लोग का मेंटर भी कर रही हूँ। मैं जल्दी जल्दी क्लास स्टार्ट कर रही हूँ एक्चुअली। प्लस और आइकॉनिक के बारे में अगर हम बात करते हैं तो प्लस के प्लेटफॉर्म पे सारी चीज़ें जो हैं आपको मेंटरशिप, पीडीएफ, एग्जाम के लिए सारी प्रॉपर तरीके से तैयारी, रेज हैंड का ऑप्शन, आप अपने एजुकेटर के साथ बात कर सकते हो, अगर कोई दिक्कत है आप वहाँ पे उनसे पूछ भी सकते हो। आइकॉनिक पे जैसे आपको पता है पर्सनलाइज होता है। अच्छा सुनो, आ, तुम लोग का जो ये था कॉम्बैट जो होना है वो हुआ कब? ट्वेंटी सेवन फेब को, ठीक है, याद रखो। टेस्ट सीरीज जो है ये सब लोग ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि सारी टेस्ट सीरीज जो है ये फ्री चल रही है आप सभी के लिए। फरवरी के ऑफर्स, अगर आप लोग जब भी कोड ले रहे हैं, मतलब आप लोग जब भी Subscription ले रहे हैं, आप मेरा कोड यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं Divya Ma'am का। ओके, अच्छा अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है और वो सिर्फ आज के लिए है, याद रखना, सिर्फ आज के लिए। अनअकैडमी का Subscription चाहे आप किसी भी कैटेगरी में लेते हैं, आपको यहाँ पे क्या मिलेगा। मैम धीरे क्लास लो, क्लास धीरे ही लेंगे, मैं बस इसको आगे जल्दी जल्दी कर दे रही हूँ, ठीक है। क्लास में आपको चिंता मत करो, एकदम आराम से समझाते समझाते मैं आगे की तरफ बढ़ूंगी। ओके चलो क्लास को शेयर कर दो जल्दी जल्दी सभी के साथ।
देखो ध्यान से पढ़ेंगे और जहां भी डाउट आएगा उसको सॉल्व किया जाएगा। अगर तुम हाथ में कॉपी और पेन लेके बैठोगे तो तुम्हारी चीजें जो हैं बहुत ज्यादा आसान होती हुई जाएंगी, ठीक है। गुलाम वंश दिल्ली सल्तनत के बारे में हम पहुंचते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है तो उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत एकदम नहीं है। चलो हाँ ठीक है, ओके। अब अगर मैं बात करूंगी पूरे टाइम दिल्ली सल्तनत की अगर मैं बात करूंगी तो मैं बोलूंगी बेटा 1206 से लेके 1526 तक तुमको पढ़ना है। मैंने बोला कि जब मैं तुमको पढ़ाऊंगी अभी तो यहाँ पे जब हम दिल्ली सल्तनत की जब शुरुआत के बारे में जब हम बात करेंगे तो हम बात करेंगे 1206 से लेके 1226 तक। देखो इसके बाद अभी कौन सा वंश आएगा, पहले तो गुलाम वंश आएगा, गुलाम वंश के बाद कौन सा वंश आएगा, फटाफट से सबको विजिबल हो रहा है? हाँ ओके डन। गुलाम वंश के बाद आएगा खिलजी वंश, खिलजी के बाद आएगा तुगलक वंश, तुगलक के बाद कौन सा आएगा, सैयद वंश, और सैयद वंश के बाद कौन सा वंश आएगा, लोदी वंश। लोदी को खत्म करके फिर इनवाइट किया जाएगा किसको, बाबर को, फिर यहाँ पे बाबर आएगा, ठीक है। सारी चीजों के बारे में पढ़ेंगे आसान तरीके से एकदम नॉर्मली। चलो अब बढ़ते हैं घौरी की मृत्यु से हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली चीज, कल ही मैंने तुम लोगों को एक चीज बताया था और मैंने तुम लोगों को एक बात कहा था कि जब घौरी की मृत्यु होती है तो कहा जाता है कि घौरी जो है उसने शादी नहीं की थी, उसकी कोई संतान नहीं थी। शादी क्या मैं बोल रही हूँ, वो लोग तो रहने दो, उसकी कोई संतान नहीं थी खुद की। अपने गुलामों को वो बहुत ज्यादा प्यार करता था, तो उसके पीछे में वो बहुत सारे गुलाम को छोड़ के जाता था, जिसमें एबक था, बख्तियार खिलजी थे, ठीक है, यल्दोज थे, ये सारे उसके कुछ गुलाम थे। उसमें से जो सबसे प्रमुख उसका गुलाम था जिसे वो अपने संतान की तरह मानता था वो कौन था, एबक। किसके बारे में मैं बात करूंगी, एबक के बारे में। अब देखो मैं एबक के बारे में तुम लोगों को कुछ चीजें बताऊंगी, बस को ध्यान से सुनना समझना, सारा कंसेप्ट तुम्हारा क्लियर होता हुआ जाएगा। एबक ने, इसने राजगद्दी पे ये बैठा, जब घौरी की जब मृत्यु होती है तो एबक राजगद्दी पे बैठता है। तो अब किसकी शुरुआत होगी, अब शुरुआत होगी स्लेव डायनेस्टी की, क्योंकि एबक क्या था, एबक एक खुद एक गुलाम था, तो इसलिए अब शुरुआत है स्लेव डायनेस्टी की। कल मैंने आपको बताया था कि स्लेव डायनेस्टी जो है इसी को क्या कहा जाता है, इसी को कहा गया है मामूलक वंश। क्या कहा गया है, इसे कहा गया है मामूलक वंश। तुम बोलोगे मैम मामूलक वंश मतलब? मामूलक वंश का मतलब होता है स्वतंत्र माता पिता की गुलाम, स्वतंत्र माता पिता की गुलाम संतान। मतलब क्या है कि उसके माता पिता जो थे वो गुलाम नहीं थे, जबकि वो स्वतंत्र थे, लेकिन जो उनके बच्चे हुए वो गुलाम हुए। क्लियर? अच्छा, मामूलक वंश, ये जो टर्म है, मामूलक जो मैम टर्म है, ये वनडे एग्जाम में आपसे पूछा भी जा चुका है कि जो मामूलक वंश का जो टर्म है, पिछले बार तुम्हारे रेलवे में इसका ये था, तो मामूलक जो था ये किसने दिया है? याद रखना, इसको इतिहासकार हबीबुल्ला ने दिया था। इतिहासकार हबीबुल्ला ने एक टर्म निकाला था मामूलक, बोला स्लेव नहीं, गुलाम के नाम से नहीं, बल्कि इनको मामूलक के वंश भी दुनिया जानेगी, क्योंकि इनके माता पिता जो थे वो गुलाम नहीं थे, बल्कि उनके जो बच्चे हुए वो गुलाम थे। पहले क्या होता था, बंधुआ मजदूरी होती थी, अगर कोई एक गुलाम है तो उसके बाद उसकी संतान गुलाम होगी, उसकी संतान गुलाम होगी, और इस तरीके से हम डिफ्रेंशिएट करते थे। तो याद रखना, जब भी हम बात करेंगे तो इसके बारे में बात करेंगे हबीबुल्ला, ठीक है, हबीबुल्ला के द्वारा एक टर्म दिया गया था। क्लियर इतना पॉइंट? ध्यान से सुनते जाओ, समझते जाओ, सारी चीजें जो है वो क्लियर होती जाएंगी। पीपीटी मैंने सारी चीजें ऑलरेडी दे रखी है, मैं तुम लोगों को यहाँ पर समझा रही हूँ। क्लियर हो रहा है सभी को? राधे राधे। चलो, वर्दी का जुनून, हाँ वर्दी तो मिलनी चाहिए एकदम। अब ध्यान देना सारे के सारे लोग, क्लास को जल्दी से सभी लोग शेयर कर देंगे और एक बार लाइक कर देंगे जल्दी से। हबीबुल्ला, <laughs> बुल्ला नहीं, हबीबुल्ला, ठीक है, हाँ चलो डन। अब तुमको याद क्या रखना मैम, ऐबक के बारे में अपने को कुछ चीजें याद रखनी है, कुछ चीजें बताई जो अपने एग्जाम में आती है, ठीक है। तुमको कुछ टर्म याद रखने हैं। जैसे तुमसे पहला सवाल ये पूछेगा कि ऐबक की राजधानी कहाँ पे थी। पहला सवाल पूछता है तुमसे कि ऐबक की राजधानी कहाँ पे थी, लाहौर, ठीक है। तुम्हारा एक सवाल पूछा कि ऐबक की राजधानी कहाँ पे थी, तुमने बोला लाहौर। अब दूसरा सवाल तुमसे पूछेगा कि ये गौरी के किस किन राज्यों पे ये राज किया करता था। याद रखना, घौरी के जितने भी उत्तर विजय क्षेत्र थे, उत्तर के साइड के जितने जितने जगह को उसने विजय किया था, जीता था, उन उन जगह पे ऐबक राज कर रहा था, ठीक है। उन जगह के बारे में बताएंगे, जैसे लखनऊ हो गया था, अवध का वो साइड था, ठीक है, उन सारी जगह को। लेकिन ये लाहौर को बेस बना के रखता था। तुमको याद है लास्ट क्लास में मैंने बताया था कि घौरी शासक जो था वो कहाँ से करता था, लाहौर से करता था, याद आ रहा है? हाँ। दूसरा सवाल तुमसे पूछेगा कि ऐबक को कौन सी टाइटल, कौन सी उपाधि मिली थी ऐबक को। याद रखना, ऐबक के पास एक उपाधि मिली थी, दो उपाधि थी ऐबक के पास, एक लाख बख्श की उपाधि। आपसे बार बार एग्जाम में पूछता है कि ठीक है, आपसे बार बार एग्जाम में पूछता है कि ऐबक को किसकी उपाधि मिली थी? ऐबक को मिली थी लाख बख्श की उपाधि, और दूसरी उपाधि जिसको थी वो थी मलिक की। तुम बोलोगे मैम मलिक की उपाधि इसको क्यों मिली थी मैम, लाख मलिक की उपाधि? क्योंकि ये ऐसा पहला रूलर था, ये ऐसा पहला, ऐबक जब गद्दी पे बैठा तो अगर हम देखेंगे आयरोनिकली इसको क्या होना चाहिए, इसको सुल्तान होना चाहिए, लोग उसको सुल्तान बुलाएंगे क्योंकि जो भी सल्तनत पे बैठता है, जो भी राजगद्दी पे बैठता है, लोग उसे राजा बुलाते हैं। लेकिन इसने, ये पहला ऐसा शासक था जिसने कभी भी सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं की थी। स्टार मार्क देके नोट डाउन कर लोगे, ऐबक पहला ऐसा इंसान था जिसने सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं की थी। इसने कहा था कि मैं अपने मालिक का गुलाम हूं और मुझे इस चीज को मानने में कोई शर्म नहीं है, तो मैं उनके गुलाम के नाम से ही जाना जाऊंगा। क्लियर हो रहा सभी को पॉइंट? लाखों का दान देने वाला लाख बख्श, राइट राइट राइट। चलिए क्लियर, ठीक है, चलो <laughs> ओके। अब मैं तुमको बताऊंगी, इसने अपने जीवन काल में ऐसा कुछ नहीं था कि इसने बहुत सारी जगह पे अटैक किया था, तो इसका कुछ इंपॉर्टेंट काल है नहीं। इससे यही सवाल बनता है, तीन सवाल इससे बनता है कि पहला शासक कौन था स्लेव डायनेस्टी में जिसने कभी भी उपाधि ग्रहण नहीं की थी सुल्तान की, तुम बोलोगे ऐबक। इसको उपाधि टाइटल कौन सी इसको मिली थी? लाख बख्श की, क्योंकि दान बहुत ज्यादा देता था इसलिए। एक उपाधि इसको लोगों ने इसको दिया था, मलिक की भी उपाधि दी थी, है ना, मालिक मालिक कहते हैं ना, तो मलिक की भी उपाधि दी थी। अच्छा, अभी तुमसे दूसरा सवाल जो तुमसे पूछेगा वो तुमसे पूछेगा इसकी वैवाहिक नीतियों के बारे में। क्या पूछेगा? इसकी वैवाहिक नीतियों के बारे में। देखो कुछ एग्जाम में लिखा, सॉरी कुछ हिस्टोरिकल्स ने लिखा है कि इसकी तीन बहनें थीं और कुछ हिस्टोरिकल ने लिखा है कि इसकी तीन बेटियां थीं। ठीक है, छोड़ो मैं तुम लोग को ऐसे ही बता देती हूँ, तुम लोग बस ध्यान से सुनते रहना इसको। इसकी तीन बेटियां थी। अब बेटियों का इसने शादी किया, बेटियों का नाम या इसकी बहनों का नाम जो है वो कहीं भी मेंशन नहीं किया हुआ है, कहीं भी दिया हुआ नहीं है। हाँ, लेकिन इसने किसके किसके साथ शादी की है ये नाम जरूर दिया हुआ है। एक था नसरुद्दीन शाह, एक कौन था? नसरुद्दीन शाह। आगे मैंने सब कुछ डाल रखा है, ठीक है, तो चिंता मत करना। एक था नसरुद्दीन शाह, दूसरा कौन था? यल्दोज, तीसरा कौन था? इल्तुतमिश। याद रहेगा? देखो उसकी तीन पुत्रियां थीं जिसकी उसने शादी तीन जगह में की। अब ये तीनों जो थे, ये तीनों क्या थे? तीनों के तीनों स्लेव थे। याद रखना ये तीनों किसके स्लेव थे? अगर हम इल्तुतमिश की बात करेंगे तो इतिहास में जब भी पूछा जाता है इल्तुतमिश गुलाम का गुलाम था, वो ऐबक का गुलाम था, ठीक है। नसरुद्दीन शाह, यल्दोज और इल्तुतमिश, क्लियर, इन तीनों से शादी हुई थी। अब एक इतिहासकार है एबटी, उन्होंने लिखा है कि नसरुद्दीन शाह जो थे वो कौन सा एरिया संभाल रहे थे? वो संभालता था सिंध का जो एरिया था वो संभाल रहा था, और इल्तुतमिश जो था वो बदायूं का संभाल रहा था। कहाँ का?
बदायूं का सूबेदार था, याद रखना। इल्तुतमिश जो था, इसको कहीं पे नोट डाउन करके लिख लेना, इल्तुतमिश जो था वो बदायूं का सूबेदार था। मैंने इसलिए तुमको बोला कि स्टार पॉइंट देके लिख लेना, क्योंकि बदायूं ऐसे बहुत सारे हिस्टोरिकल ने लिखा है कि मध्यकालीन भारत के टाइम पे बदायूं एक ऐसा सूबा थी जो सबसे ज्यादा राजस्व देने वाली थी। बदायूं एक ऐसा सूबा थी जो कि सबसे ज्यादा रेवेन्यू देने वाली जगह थी। तो वहां का जो सूबेदार होगा उसका ठाट समझ रहे हो तुम? हाँ, अक्सर ना क्या होता है, जहां से रेवेन्यू सिस्टम ज्यादा आ रहा हो तो फिर उसका भाव देखते हो, अच्छा हम सैलरी ज्यादा कमा रहे हैं। वैसे ही होता है ना सोसाइटी में, मार्केट में। Exactly. Good evening, good evening, clear? चलो हाँ ठीक है, ओके। अब चलो इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसकी मृत्यु हो जाती है। इसके पहले मैं तुम लोग को मृत्यु बता दूं, फिर बता दूंगी इसने क्या क्या निर्माण कार्य जो है इसने करवाए थे। इसकी मृत्यु हो जाती है 1210 में। मृत्यु कब होती है इसकी? 1210 में। 1210 में चौगान खेलते वक्त इसकी मृत्यु हो जाती है। पोलो, घोड़े पे बैठ के नहीं खेलते लोग। तुम लोग लिखोगे क्या कि ऐबक की मृत्यु कैसे होती है? चौगान खेलते वक्त घोड़े से गिर के इसकी मृत्यु हो जाती है। इसके अगर कुछ आपसे पूछता है एग्जामिनर कि इसने अपने रहते हुए में कौन-कौन सा निर्माण का कार्य कराया था, इसने कौन-कौन सा निर्माण का कार्य कराया था, तो तुम तीन इसने कार्य कराए थे। पहला कुवैत उल मस्जिद, क्या था? ठीक है, एक मस्जिद था। कुवैत उल मस्जिद कहाँ पे है? दिल्ली में, मेहरौली में। ठीक है, दूसरा तुमसे पूछेगा, पहला तुम क्या बोलना है तुमने, कुवैत उल मस्जिद जो कि कहाँ सिचुएटेड है? मेहरौली में। दूसरा इसने क्या कराया था? अढ़ाई दिन का झोपड़ा। ठीक है, तीसरा अढ़ाई दिन का झोपड़ा वही जगह है जहां पे तीन दिन का उर्स का मेला लगता है। किसका? उर्स का मेला लगता है। पंजाब शाह के नाम पे उर्स का यहाँ पे मेला लगता है। ठीक है, ढाई दिन का झोपड़ा कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं एक्चुअली असल में पहले सबसे स्टार्टिंग में वहाँ पे चिश्ती के जाने से, नवाब चिश्ती जो है वहाँ पे जाने से पहले वो जगह संस्कृत विद्यालय हुआ करती थी। ढाई दिन का झोपड़ा जो है सबसे स्टार्टिंग में it used to be Sanskrit विद्यालय, जिसका नाम था कंठमाला, कंठावरण या कंठमाला करके नाम था संस्कृत विद्यालय, क्योंकि वहाँ पे आज भी वो आकृतियां जो हैं झोपड़े में वो बनी हुई हैं, जो इसका प्रमाण देती हैं कि वहाँ पे पहले संस्कृत विद्यालय हुआ करता था। ठीक है, ढाई दिन का झोपड़ा याद रखिएगा। वहाँ पंजाब शाह का उर्स का मेला लगता है, तीन दिनों का मेला लगता है आज भी। अच्छा, तीसरा काम मैम इसने क्या कराया था बच्चा? तीसरा काम इसने शुरू करवाया था कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन का काम। क्या शुरू करवाया था इसने? कुतुब मीनार के कंस्ट्रक्शन का इसने काम शुरू करवाया था, स्टार्ट किया था, निर्माण का कार्य इसने शुरू करवाया था, एंड नहीं करा था इसने, इसने बस शुरू करवाया था। किसकी याद में? बख्तियार काकी की याद में। बख्तियार खिलजी मत लिख देना नालायक को वहां पे जाके एग्जाम में, ठीक है। किसकी याद में? आपसे बार बार पूछेगा कि जो कुतुब मीनार जो बनाया था कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो शुरुआत की थी उसके निर्माण कार्य की, वो किसकी याद में करी थी? अब मुमताज तो नहीं थी उसके पास, किसकी याद में? बख्तियार काकी की याद में शुरू किया था। हाँ, कुतुब मीनार का काम अब एंड करता है आगे चल के कौन? इल्तुतमिश इसको पूरा कंप्लीट करवाता है। ये थी ऐबक की बातें। ऐबक की जितनी भी रूल्स के टाइम में, उसके शासक के टाइम में ये सारी चीजें हुई थी। क्लियर हुआ ये सारा पॉइंट? जल्दी से बताओ। हाँ, वेरी वेरी गुड, ठीक है। मेरी क्लास जो होती है ये आपको मिलेगी फ्राइडे से संडे आपको क्लास मिलेगी, मेरी मेरी मिलेगी आपको चार बजे यहाँ पे, ठीक है। पाँच बजे तो आप लोगों की क्लास होती है स्पेशल पे, चार बजे यहाँ मिलेगी, और जनरली मंडे टू थर्सडे आपको क्लास मिलेगी wifistudy 2.0 पे, यहाँ पे आपको रहेगी चार बजे। कब से कब तक बोलो? फ्राइडे, सैटरडे और संडे। ओके, अब आ जाओ किधर? इल्तुतमिश के ऊपर आ जाओ सीधे सीधे। देखो ये सारी चीज़ें मैंने डाल रखी है, तो तुम लोगों को कुछ भी यहाँ पे लिखने का ज़्यादा वैसा ज़रूरत नहीं पड़ेगा कि मैं पीडीएफ जो है ये मैं प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। ये जो था इसका कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी शुरुआत करी थी राजवंश की। चलो देखो, he started the construction of Quwwat ul Islam मस्जिद का निर्माण कार्य इसने शुरू किया था, जो कि उत्तरी भारत में इस्लामिक स्मारकों के बारे में अगर बात करोगे नॉर्थ इंडिया में जिन लोगों ने सबसे पहला, या उनमें से अगर कहोगे कि मुस्लिम इस्लाम की इमारतों में से सबसे पहला इमारत था ये, आ, मस्जिद थी ये, सॉरी क्या थी? कुवैतुल इस्लाम। दिल्ली में कुतुब निर्माण का इसने निर्माण कार्य जो था इसने क्या किया था, इसने शुरू किया था। क्लियर? चलो गुड।
अब बढ़ो आगे की तरफ। अब जो यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि इसने मृत्यु उसकी हो गई, ठीक है, घोड़े से कुचल दिया गया। इसके बाद आता है एक राजा आराम शाह। इल्तुतमिश से पहले एक राजा आता आराम शाह, जो कि मात्र जिसका शासक था आठ माह का। कितने माह का? ये आठ महीने तक रहता है, कहते हैं बहुत कमजोर शासक था। अब आराम शाह को जड़ नामक स्थान पे, याद रखना, आराम शाह को इसने जड़ नामक स्थान पे पराजित कर दिया। बोला आओ जरा तुमसे हम मिलते हैं। इल्तुतमिश कहा जाता है कि वो अपने आप में वैसा शासक था ना कि मेरे को रूल करना है, ठीक है, और वो बहुत एम्बिशियस था इन चीजों में। आराम शाह को उसने इनवाइट किया और बुलाया और उसको फिर पराजित किया, और उसको पराजित करने के बाद कहाँ बैठ जाता है? खुद दिल्ली की सल्तनत पर। चलो अब मैं तुमको बताऊंगी इसके बारे में, इल्तुतमिश के बारे में। अब देखो इल्तुतमिश के बारे में जो तुमसे पहला चीज जो पूछेगा कि इल्तुतमिश असल में था कौन, इसका ओरिजिन क्या था, इल्तुतमिश का ओरिजिन क्या था। इल्तुतमिश इल्बरी तुर्क था। कौन था? इल्बरी तुर्क था। इल्तुतमिश इल्बरी तुर्क था। क्लियर? जल्दी बोलते जाओ। मराठी नहीं, मराठी नहीं आती, तुम सिखा दो। <laughs> ओके, हम्म, सब बताएंगे, सब बताएंगे किसने किसकी किसकी नींव रखी थी, सब बताएंगे, टेंशन ना लो। दूसरा तुमसे क्या पूछेगा कि ये क्या क्या था इसके और बारे में, ये बदायूं का सूबेदार था। बदायूं प्रेजेंट डे कहाँ पे पड़ता है? यूपी में। एक बच्चा पूछ रहा था ऊपर, मैंने अभी जस्ट देखा कि मैम बदायूं प्रेजेंट डे कहाँ पे पड़ता है। अरे अपनी यूपी में पड़ता है यार, और कहाँ पड़ेगा, ठीक है। दूसरा तुमको इसके बारे में क्या याद रखना है कि इल्तुतमिश जो था ये पहला वैधानिक दिल्ली सल्तनत पर बैठने वाला पहला सुल्तान था। वैधानिक कैसे सुल्तान था मैम? क्योंकि ये पहला ऐसा शासक था जिसने कहा, क्योंकि ऐबक ने तो कभी एक्सेप्ट नहीं किया सुल्तान की उपाधि को, उसकी उपाधि को किसने एक्सेप्ट किया? इल्तुतमिश ने एक्सेप्ट किया कि भैया हम जो है अब सुल्तान है, तुम लोग को मेरा बात मानना होगा। तो असल में दिल्ली सल्तनत पे पहली बार बैठने वाला और उसके शासक को करने वाला हम किसके नाम से जानेंगे? हम जानेंगे इल्तुतमिश के नाम से, ठीक है, इस नाम से। अब क्या, इसको बगदाद के खलीफा से एक पत्र प्राप्त हुआ था, ठीक है, सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ था। खलीफा जो होते थे वो बगदाद में बैठते हैं, बेसिकली रिलीजियस लीडर के तौर पे देख सकते हो, इस्लामिक में रिलीजियस लीडर के तौर पे रहते हैं और वो बैठते हैं, ठीक है। ये तो मैंने तुमको बताया ऐबक का दामाद था, एक बेटी से इसकी शादी हुई थी, ठीक है।
खलीफा। किसका खलीफा? बगदाद का जो खलीफा था उसके द्वारा इसको पत्र प्राप्त हुआ था। दूसरा, अब इसके टाइटल के बारे में बात करो, जल्दी से बताओ इसका टाइटल किस किस टाइटल से इसको नवाजा गया था, जल्दी से। तुम लोग एकदम नालायक हो, पता है तुम लोग को ये बात। मैम तुम ही कसा हाथ, अच्छा कसा हाथ, how are you, right, okay जल्दी से बताएंगे। नहीं पता, नहीं पता मैम। बेटा यहाँ पे बहुत गर्मी है बंगाल में, ट्रस्ट में बहुत ज़्यादा गर्म हो रखी है। सुल्तान आजम की उपाधि प्राप्त थी इसे, सुल्तान आजम की इसको उपाधि प्राप्त थी। उपाधि तुमने याद रखनी है। देखो क्या क्या याद रखना है, इसको खलीफा से पत्र मिला था, दिल्ली का पहला वैधानिक सुल्तान, तीसरा बदायूं का सूबेदार था, चौथा क्या इसको एक टाइटल मिला था, किसका टाइटल, टाइटल का नाम क्या था इसका, सुल्तान आजम। क्लियर हुआ तो एक बार हाथ उठा के बोलो यस मैम क्लियर हो रहा है, सब कुछ समझ में आ रहा है, जल्दी से बताओ, कोई डाउट है तो वो भी बताओ। और इसे जो खलीफा थे उन्होंने खिल्लत भिजवाई थी। क्या भिजवाई थी? खिल्लत। बोलोगे मैम खिल्लत क्या होता है? अगर तुम इसको उर्दू में बोलते हो इट्स कॉल्ड खिल्लत। खिल्लत होता है सम्मान सूचक वस्त्र होता है, एक ऐसा वस्त्र दिया जाता है जैसे कि तुम एक अच्छे पोजीशन में पहुंच जा रहे हो तो तुमको सम्मानित करने के लिए एक प्रकार का जो तुमको वस्त्र कपड़ा जो दिया जाएगा सम्मान सूचक उसको कहा जाता है। ठीक है, जिस तुम रिटायर हो रहे हो तो सपोज अब मैं बताती हूँ, अगर मान लो आपने देखा होगा आपके पापा लोग जिनके गवर्नमेंट जॉब में होंगे, जब वो रिटायर होते हैं वो चादर दिया जाता है, एक चादर उड़ाया जाता है, सारे लोग मिलकर उड़ाते हैं। जब फेयरवेल हो रहा होता है तो क्या होता है, वो एक सम्मान के रूप में प्रेजेंट करते हैं कि आपने इतने वर्ष तक यहाँ पे सेवा दी है अपनी पुलिस सर्विस में या किसी भी सर्विस में आपने इतने वर्ष तक अपनी सेवा दी है, अब आपको ये सम्मान दिया जा रहा है। क्लियर? जल्दी बताइए। एक काम करते हैं, हम धरने पे बैठे थे, हम ही गायब हो जाते हैं। मैम आप ऐसे मत पढ़ाई कीजिए मैम, हम ही गायब हो जाते हैं, ठीक है, वही बेहतर रहेगा। एक दिन बोलो मैम आप पेन लेके मत पढ़ाया कीजिए, मैम आप देख के इधर मत पढ़ाया कीजिए, कुछ होता है। ये क्या होता है भाई तुम लोग को? हम्म, कैमरा भी नहीं देखे, हम इधर तो देखते रहे। अच्छा हाँ, ये एक्चुअली इसको हम देख लेंगे ना तो फिर ये पढ़ नहीं पाएगा। ओह माय गॉड, हप, पढ़ो शांति से, पढ़ना लिखना है नहीं, यही करते रहना तुम लोग को बस।
हम्म चलो इसके बाद तुमको क्या करना है कि इसके अब तुमको काम याद रखने हैं कि इसने जब तक ये राजा था इसने क्या क्या कार्य किए थे अपने टाइम पीरियड में। इसने करवाया था क्या, तुर्क ए चहलगानी, तुर्क ए चहलगानी, जिसको इतिहास में हम एक फेमस नाम से जानते हैं, that is called what, Chalisa. इसने तुर्क ए चहलगामी का इसने क्या करवाया था, इसने गठन करवाया था, जिसमें 40 नोबल मैन को, 40 दरबारी कह सकते हो या राज्य के जो सबसे 40 अमीर लोग थे, रईस लोग थे, उनको इसने शामिल करवाया था। किसमें, चालीसा में, जिसको तुर्क मतलब इस्लामिक टर्म में लोग क्या बोलते थे, तुर्क ए चहलगामी। इसने इसका गठन इसलिए करवाया था, इसको लगता था कि मेरे मरने के बाद मेरे उत्तराधिकारियों का ये क्या करेगा, प्रोटेक्शन करेंगे। इसको क्या पता था कि यही चालीसा जो है इसके उत्तराधिकारियों के लिए क्या बन जाएगा, एक श्राप के तौर पे बन जाएगा। ठीक है, चलो ये देखो, मैंने बोला ना दिल्ली का पहला वैधानिक सुल्तान बना, क्योंकि इसने लाहौर से किधर ट्रांसफर करी राजधानी अपनी, दिल्ली में। क्लियर हुआ ऐसा पॉइंट? ठीक है। अच्छा, कुबैचा के बारे में देखो, कुबैचा तो कहता ही है कि कुबै यल्दोस को तो इसने हरा दिया था, इसके दो और थे ना बेटियां, एबक की दो और बेटियां थी, तो भैया उनके लोग भी तो आएंगे कि अगर तुम्हारे ससुर का है भैया तो हमारे भी तो ससुर का जगह है, तो तुम कैसे बैठ सकते हो राजगद्दी के ऊपर। कहते हो कुबैचा इसके डर के मारे कूद गया था, पानी में कूद गया था। यल्दोस को इसने हरा दिया था और कुबैचा इससे डर के कूद गया था। हाँ thank you, चलो वेरी गुड, क्लियर। <laughs> कहते हैं इसने बहुत सारे मंगोल्स को दबाया था अपने टाइम पीरियड पे, ये नहीं इसके आगे आने वाला जो बलबन होगा इसने भी दबाया था, बलबन ने भी अपने टाइम पीरियड पे। लेकिन याद रखना मध्यकालीन भारत के टाइम पीरियड पे मंगोल को के सर्वाधिक आक्रमण को दबाने वाला कौन था, खिलजी। आगे चल के पढ़ोगे खिलजी डायनेस्टी जो है वो सबसे ज्यादा क्या करता है, दबाता है। ये लोग भी दबाए थे लेकिन सबसे ज्यादा किसका जिक्र आएगा, उसका। क्लियर हो रहा है? जल्दी से बताओ। हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया। यल्दोस का दमन मैम कब किया था? तराइन का युद्ध हुआ था इसके साथ 1215 में तराइन का युद्ध हुआ था, जहां पे इसने यल्दोस का दमन किया था। तुमसे एक सवाल और पूछेगा कि ऐसा कौन सा शासक था जिसने शुद्ध अरबी के सिक्के चलवाए थे, जिसने शुद्ध अरबी के सिक्के चलवाए थे, वो यही था, इल्तुतमिश था। इल्तुतमिश ही वो था जिसने शुद्ध अरबी के सिक्के चलवाए थे। क्लियर? बोलो जल्दी से। हम्म और इसने दो टाइप के और सिक्के को इंट्रोड्यूस किया था, एक टाका और एक जीतल। याद रखना, टाका दो तरीके के इसने सिक्के चलवाए थे, एक टाका और एक जीतल, ठीक है। टाका जो होता था, टाका से तुम इसको कंबाइन ऐसे कर सकते हो कि टाका जो होता था बेसिकली सिल्वर होता था। टाका क्या होता था? चांदी का होता था, सिल्वर। जीतल जो होता था ये क्या होता था? कॉपर, तांबे का। यार जीतल से ऐसे निकालो ना, जीतल से क्या होगा? तांबा, ठीक है। टाका से चांदी। दो सिक्के चलवाए थे इसने, टाका और जीतल। इसी ने, यही वही आदमी था। अच्छा कमेंट सेक्शन में बताना ऐसा कौन सा शासक था इसी टाइम पीरियड में जिसने संस्कृत के सिक्के चलवाए थे? मतलब हाथी के खाने के दांत कुछ और, दिखाने के दांत कुछ और, वो वाला सिचुएशन था। क्योंकि वो वही राजा है कल जिसके बारे में मैंने पढ़ाया था, ये वही राजा है जो कि भाई रहने दो, मूर्ति तोड़ने का काम कर दो, ये वो सारी काम वही करता है, ठीक है। क्लियर? एक बार बोलो हाँ जी मैम क्लियर हो रहा है, बोलो। <laughs> ठीक है, जल्दी से। हाँ, आगे चल के इसकी मृत्यु हो जाएगी 1236 में, आगे चल के इसकी मृत्यु हो जाएगी। क्योंकि ये क्या था ना, इसने सोचा था कि यार मतलब अब तो मैंने चालीसा का भी गठन कर दिया है, वो चालीसा मेरे उत्तराधिकारियों को क्या करेगी, प्रोटेक्ट करेगी। ये अपनी बेटी को बनाता है, रजिया सुल्ताना को ये बनाता है उत्तराधिकारी। बचपन से इसने ट्रेन किया था, बहुत प्यार किया था अपनी बेटी को। हर एक इतिहासकार ने उसके बारे में लिखा है, हर जगह में आपको उसका जिक्र जो है आपको एक जगह पर मिल जाएगा। ध्यान देना, ध्यान देने की बात क्या है, इसके टाइम पे एक विद्वान आया था, विद्वान था मिन्हाज उल सिराज। विद्वान कौन था? एक विद्वान आया था मिनाज उल शिराज। अगर कोई बोले कि मैम नहीं दिख रहा, तुम जैसे मुझे परेशान करते हो ना कई बार, मैम नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना, ठीक है, मिनाज उल शिराज दिखेगा कहाँ से? मैम की तरफ से थोड़ा ध्यान हटा कि ये जो बोर्ड है ना इसकी तरफ थोड़ा सा ध्यान दो, लेकिन हाँ मेरी बातों को ध्यान से सुनोगे तुम्हारा सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। फिर बस तुम उसको एक बार रीडिंग दे लोगे, मैं पीडीएफ डाल दूंगी कम्युनिटी पोस्ट पे, साथ ही साथ टेलीग्राम पे भी, ठीक है। तो अगर तुम लोग उसको एक बार देख लोगे तुम्हारा सारा पॉइंट जो वो क्लियर हो जाएगा। इसको ना हमेशा क्या करो, कहानी की तरह समझने की कोशिश करो, बस पॉइंट वाइज। तुमको ना फालतू की कहानियों के अंदर नहीं ज्यादा घुसना है। अच्छा क्या हुआ, कौन किस साथ भाग गया, कौन क्या हुआ, जो इंपॉर्टेंट इसके रूल थे, जो इंपॉर्टेंट जो राजा था जिस पे इसने आक्रमण किया, इसके विद्वान कौन कौन थे जो आए थे, ये तुमको याद रखना है कि विद्वान कौन कौन थे जो आए थे। अच्छा, इसने अपने टाइम पे किस किस चीज़ों का निर्माण बेसिकली करवाया था, कंस्ट्रक्शन का काम किसने करवाया था, और राजनीतिक कामों के बारे में तुमको याद रखना है। और अगर कोई विद्वान आए थे तो उनके बारे में आपको याद यहाँ पे रखना है। तो यहाँ पे हमने क्या बताया आपको, इल्तुतमिश के टाइम पीरियड से याद रखना है मिनाज उल शिराज। कल मैंने तुमको बताया था ना कि घौरी के टाइम पीरियड पे फिरदौसी, अलबरूनी, याद है ना? पूछ लूंगी कहीं से भी क्वेश्चन, टेस्ट लूंगी बहुत जल्दी, याद रखना।
दिखेगा क्यों नहीं मैम, इतने वन एक हज़ार अस्सी मेगा पिक्सल पे देखता हूँ क्लास, एक जीबी खर्च करता हूँ। आहा, चलो कोलकाता। अरे शांति निकेतन मैं अभी जस्ट गई थी घूमने, शांति निकेतन गई थी, बहुत प्यारी जगह है, बहुत प्यारी, मतलब बहुत प्यारी जगह है शांति निकेतन। लेकिन अनफॉर्चुनेटली शांति निकेतन में भी आश्रम वगैरह बंद थे क्योंकि कोविड की वजह से, तो वहाँ पे मैं जा नहीं पाई। बाकी डियर पार्क जो था वो भी बंद पड़ा हुआ था <laughs> तो बस मैं बाहर बाहर कह लो कैसे घूम फिर के मैं वहाँ पे घूम फिर के आ गई। बोली दी बंगाली यार की हो गए। चलो क्लियर, बोल दो यस मैम, हाँ ठीक है। अब सुनो, यहाँ पे एक ट्विस्ट आएगा। ट्विस्ट क्या आएगा कि ये बैठाता तो है अपनी बेटी रजिया को, ठीक है, ये बैठाता है किसको, अपनी बेटी रजिया को, लेकिन जैसे ही इल्तुतमिश की मौत हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, उसी वक्त एक औरत कहीं से निकल के आती है। उस औरत का नाम था रुकबुद्दीन फिरोज शाही। रुकबुद्दीन फिरोज शाही, मैं इसको ऐसे याद रखती हूँ, शहाबुद्दीन रुकबुद्दीन, ठीक है, ये औरत थी, she was lady Ruknuddin Firoz Shahi. ये अपने बेटे को राजगद्दी पे बैठाती है और उसके लिए इसने इल्तुतमिश के जितने भी परिवार वाले थे उसका ये मर्डर करना शुरू करती है, खंजर से मार दिया। हाँ, वो नहीं आता ऐसे मूवीज में थोड़ा ड्रामेटिक टाइप के, ठीक है, तो इसने क्या किया, मर्डर करना शुरू कर दिया। इसको कह लो ये कैसी क्रूल, क्रूर शब्द ढूंढ रही थी मैं, क्रूर टाइप की ये औरत थी कि इसने इसके सारे खानदान वालों को मारना शुरू कर दिया। और ये थी कौन, ये जो फिरोज शाही थी, रुकबुद्दीन फिरोज शाही, शहाबुद्दीन रुकबुद्दीन, क्लियर, शहाबुद्दीन रुकबुद्दीन, मैं ऐसे याद करती हूँ, तुम लोग भी याद कर सकते हो, ठीक है। तो रुकबुद्दीन फिरोज शाही जो है, कहते हैं कि ये इल्तुतमिश की एक दासी थी और उसी दासी के से का एक बेटा पैदा हुआ था जिसको ये बैठाती है किस पे, राज गद्दी के ऊपर। उसके लिए मारना शुरू कर देती है कि भैया हम क्या करेंगे, मारना शुरू कर देंगे। आपसे एग्जामिनर ऐसे पूछेगा कि माँ कौन थी, शाह तुर्कान, शाह तुर्कान जो थी वो कौन थी, तो ये थी, ठीक है, क्लियर, ओके। मिथिलेश, रोनिका, संजय, देवाशीष, निरंजन, खाती हैं या लगाती हैं? खा जाती हूँ सामने वो, और मेरे को जितने भी नेगेटिव वाले लोग मिलते हैं ना उनको भी पसंद है, मार खाओ एक दिन। हाँ चलो रजिया सुल्तान के बारे में पढ़ेंगे। रजिया सुल्तान के बारे में अगर देखो 1236 से लेकर 1240 है, ठीक है। रजिया सुल्तान के बारे में जो मैं बात करूंगी, अच्छा ये तो मैंने आपको बता दिया कि इसने कुतुब मीनार का काम जो है इसने कंप्लीट कराया था, ठीक है, ध्यान देना।
मॉस्क बिल्ड किए थे, वाटर वर्क का काम कराया था इसने, अदर एमिनिटीज। तुमको ऐसे समझ में आ रहा होगा कि एक ऐसा सुल्तान जिसने अपनी बेटी को राजगद्दी पे बैठाया था तो वो मोरलेस कैसा ही अच्छा होगा कंपैरेटिवली अपनी जनता के लिए, प्रजा के लिए भी वो अच्छा हुआ जो अपनी बेटी को इस तरीके से ट्रेन किया था। क्योंकि उस टाइम पे किसी महिला को राजगद्दी पे बैठाना लोगों की एक बहुत नीच मानसिकता हुआ करती थी कि महिला जो है, औरत जो है, वो इस पोजीशन पे नहीं बैठ सकती है वाली, जैसे आज भी बहुत सारे लोगों को आती हैं। चलो ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। देखो यहाँ पे मैंने यहाँ पे दे रखा है सिल्वर टाका और कॉपर का जीतल जो है, दो सिक्के चलाए थे, चांदी का टाका और तांबे के जीतल को इसने पेश किया था। तो चिंता मत करना, जितनी चीजें मैंने पढ़ाई हैं वो सारी चीजें तुम लोगों को क्या हो जाएंगी ये। अब देखो 1236 में जब मृत्यु हो जाती है तो इसने बेटी रजिया सुल्तान को बैठा बैठाया, क्योंकि वो मानता था कि उसके जो बेटे थे वो इस काबिल नहीं थे कि वो राजगद्दी को संभाल सकते थे। डन। अब तुम देखोगे रजिया सुल्तान के बारे में, जन्म हुआ था 1205 के टाइम पे, इल्तुतमिश की बेटी के रूप में इसको जाना गया। रजिया सुल्तान के बारे में जो सबसे पहली चीज जो आपको जाननी है, हर एग्जामिनर आपसे पूछता है, पहले प्रथम महिला सुल्तान कौन बनी थी, वो थी रजिया सुल्तान। 1236 से लेके 1240 का टाइम पीरियड था। लेकिन सबसे दुर्भाग्यपूर्ण बात ये थी कि ये चार वर्षों में ये राज भी नहीं कर पाई थी। ये ऐसी पहली ऐसी सुल्तान थी या शासक थी जिन्होंने लाल वस्त्र पहन के न्याय मांगा था, और ऐसी पहली सुल्तान थी जिसको राजा सुल्तान बनाने वाली खुद प्रजा थी। याद रखिएगा, रजिया सुल्तान ने पहली और आखिरी कह सकते हो, नहीं पहली कह सकते हो, उसके बाद भी आए थे का लोग, ठीक है, पहली ऐसी सुल्तान थी जिसके लिए, जिसको प्रजातंत्र ने मिलकर बैठाया था राजगद्दी के ऊपर, प्रजा खड़ी हो गई थी। मतलब literally get at I get goose bumps जब भी मैं इसके बारे में बात करती हूँ उनके बारे में तब भी, क्योंकि अगर तुम इसकी पूरी स्टोरी जानते हो किस तरीके से इसने स्ट्रगल किया। एक तो भैया वो जो रुकबुद्दीन है वो बैठता है राजगद्दी पे, उसकी माँ जो शाह तुर्कान रहती है वो अलग सबको जान से मारने पे जुड़ी हुई रहती है। अब जो चालीसा में जो लोग बैठे हुए थे, जो नोबल्स थे, जिनके इस उद्देश्य से बनाया था इल्तुतमिश ने कि मेरे उत्तराधिकारी को ये प्रोटेक्ट करेंगे, वही लोग भी इसके दुश्मन बन जाते हैं। एक बहुत ही फेमस इतिहासकार है इबर्टी, इबर्टी ने कहा है इसके बारे में कि रजिया सुल्तान में बस एक कमी थी। उसने कहा है कि रजिया सुल्तान में बस एक कमी थी, वो ये कि वो एक महिला थी। और वो कमी नहीं दर्शा रहे थे, वो बताने की कोशिश कर रहे थे कि लोगों के ऐसी नीच मानसिकता में ये कमी थी कि रजिया सुल्तान एक महिला थी, इसलिए लोगों को बस तकलीफ थी, अदरवाइज हर एक चीज में निपुण थी, चाहे युद्ध के क्षेत्र में कह लो, डिप्लोमेटिक रिलेशन के रूप में कह लो, राज्यों के बीच में अगर संबंध की बात आए, सोचने समझने, एक राजा की तरह हर एक चीज को करने, प्रजा का ख्याल रखने, इन सारी चीजों के बारे में अगर सोच के अगर कहा जाए तो रजिया सुल्तान जो थी she was perfect, है ना। चलो हम्म ठीक है, नहीं नहीं नहीं, याद रखना ये क्या करती थी, लाल कपड़ा पहन के न्याय मांगती थी। मैंने बताया ना अभी तुमको, लाल टोपी पहनती थी और लाल कपड़ा पहन के इसने जनता से न्याय मांगा था अपने लिए कि मेरे को न्याय चाहिए। फिर इसको प्रेम हो जाता है अल्तुनिया से और इसने प्रेम विवाह किया था अल्तुनिया के साथ। अल्तुनिया जो था सेना में ही था, सेनापति के रूप में तैनात था, कहीं का राजा या प्रिंस नहीं था। अल्तुनिया से इसने क्या किया था, प्रेम विवाह किया था। जबकि बहुत सारे राजा जो थे इसके इससे विवाह करना चाहते थे, बहुत सारे ऐसे राजा थे जो चाहते थे कि काश रजिया सुल्ताना हमसे विवाह कर लेती, कई ने इसे कैद भी करके रखा था। बहुत सारी सिचुएशन जो थी बीच में आई थी। जैसे जलाउद्दीन आयुक्त जो था, जलाउद्दीन आयुक्त बाद में चल के आएगा, आयुक्त आएगा, ठीक है। Sorry Saurabh, I don't have that power to turn off the comment. Okay hmm नहीं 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 नहीं, इसके बाद होता क्या, हाँ बराक ओबामा, तो सब आ जाओ क्लास में। आज क्लास में क्रिस्टियानो रोनाल्डो आया हुआ था, एक दिन मेसी आया हुआ था, भैया बहुत लोग आ रहे हैं इस क्लास में। अच्छा सुनो बातों को ध्यान से। रजिया सुल्ताना कहते हैं कि फिर उसको इन लोगों ने राजगद्दी से हटा दिया था, कॉन्स्पिरेसी करके इसको राजगद्दी से हटा दिया था और उसके बाद फिर इनको भगा दिया जाता, फिर ये वहाँ से बच के अपनी जान बचा के भागती हैं और कुछ सालों बाद ये फिर वापस लौट रही थी अपनी प्रॉपर एक सेना बना के प्रॉपर तरीके से लड़ने के लिए कि वो राजगद्दी हमारी है और हम आएंगे, और बीच रास्ते में ही इनको मार दिया जाता है। इसी का एक स्टेप ब्रदर रहता है, उसी के द्वारा इसको मार दिया जाता है, ठीक है। ये देखो इसका भाई था कौन, रुखुद्दीन फिरोज, जिसके बारे में मैंने तुम लोगों को बताया थोड़ी देर पहले। She was known as the efficient and the ruler, married to the Malik Bakhtiyar Altunia के साथ, गवर्नर ऑफ भटिंडा। चलो ये देखो, कथित तौर पे अपने भाई की सेना के द्वारा ये मारा गया था। हाफ ब्रदर कह सकते हो, नॉट अपना सगा भाई नहीं, हाफ ब्रदर। अपने लोग ऐसे काम नहीं करते हैं। हाँ कुछ लोग को अगर हम छोड़ दें, औरंगजेब वगैरह, जिनका <laughs> बेसिकली कोई ज़िंदगी में उसूल था नहीं, जो बस ढकोसला रखते थे ज़िंदगी में, असल में उनका कोई उसूल नहीं था, उसी ने अपने भाइयों को मार वार के किया था। अदरवाइज हमारे यहाँ तो भाई ऐसा नहीं होता। महाभारत पढ़ लो चाहे आप रामायण पढ़ लो, अगर सौ कौरव भी थे तो अपने आप में सारे के सारे कौरव जो थे वो एक साथ थे, पांच पांडव भी थे तो अपने आप में क्या थे, एक साथ थे। याद रखना, साथ रहोगे तो कोई तुम्हें हरा नहीं पाएगा। तुम हिस्ट्री जब पढ़ते हो ना, हिस्ट्री से तुमको बहुत सारी चीज़ें जो तुमको सीखने को मिलती हैं हिस्ट्री के साथ। अगर तुम साथ हो, एक साथ हो, तो तुम्हें लोग हरा नहीं पाएंगे। अगर तुम अपने आप के अंदर अगर तुम फूट पैदा होने दे रहे हो तो वो तो भाई मुश्किल है, कोई भी तुम्हें हरा के चला जाएगा और कोई भी इस फूट का फ़ायदा उठा लेगा।
कोई सगा नहीं होता है सिवाय तुम्हारे अपने के, कोई सगा वैसा नहीं होता जो तुम्हारी अच्छाई के बारे में सोचे। जब तक उसे तुमसे फायदा नहीं है कोई नहीं सोचेगा इस दुनिया में। समझे बातों को? तो पढ़ाई पे ध्यान दो। ये जो तुम लोग आज बहुत ये प्रेम विवाह प्रेम विवाह कर रहे हो, तब से ये प्रेम विवाह पे ज़्यादा ध्यान मत दो, पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान दो, क्योंकि करियर अगर है तो सब कोई तुम्हारे पास है। अगर तुम्हारे पास तुम्हारा करियर है तो ध्यान रखना। आज से मैं सिर्फ हिस्ट्री पढ़ूंगा। अच्छा ये क्या <laughs> ठीक है, नहीं अब इसके बाद आएगा कौन? बहरम शाह आएगा, मुजुद्दीन बहरम शाह, 1240 से लेके 42 तक, मात्र दो सालों तक। कहते हैं ना कि पाप का दिन जो है वो भी ज्यादा दिन नहीं टिकता है। इसने अपनी बहन के साथ जैसा किया वैसा ही इसके साथ हुआ। चूंकि इसका दो साल का टर्म पीरियड था इसलिए मैंने इसको ज्यादा डाला नहीं है। मैं सीधे यहाँ पे पहुंच गई फिर बलबन के ऊपर। ठीक है, ध्यान से बस सुन लेना, एक कहानी के तौर पे इसको सुन लेना। इसका जो राज था वो मात्र कब तक रहता है? दो सालों तक। ठीक है, इसको दो साल के बाद फिर इसको भी मार दिया जाता है बीच में ही, क्योंकि इसको माना जाता है कि ये जो था बहुत वीक रूलर साबित होता है। वीक रूलर कैसे साबित हुआ? क्योंकि दूसरों के समर्थन पे चल रहा था, दूसरों की शक्ति पे उछल रहा था, खुद की कोई शक्ति नहीं थी इसकी, खुद की कोई शक्ति नहीं थी। ऐसा कुछ नहीं था कि मेरा खुद का पावर है। देखो खुद का ज्ञान रहेगा तो तुम हर जगह सक्सीड कर जाओगे। चोरी का या फिर किसी और का तो तुम्हें दिक्कत, तुम्हारे से कोई धन छीन सकता है, तुमसे संपदा छीन सकता है, लेकिन तुमसे तुम्हारा खुद का ज्ञान कोई नहीं छीन सकता है। इसके साथ क्या हुआ? मार दिया गया, खत्म कर दिया गया। और किसे खत्म करने वाला कौन था? चालीसा। वही चालीसा जिसका गठन किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था। वही चालीसा जो था, उसी चालीसा के द्वारा, चालीसा से खत्म करके अब राजगद्दी पे कौन आएगा? बलबन आएगा, घियासुद्दीन बलबन। बलबन उन्हीं अमीर लोगों में से, उन्हीं नोबल लोगों में से निकल के बनने वाला शासक अब बन जाएगा। डन। थम्स अप दो जल्दी से फटाफट। कभी हाथ करके बोला करो जय माता दी। यस मैम, क्लियर। चलो तकदाई जावा तेनू चान। अच्छा ओके ओके ओके, चलो पढ़ाई करो। नहीं, नयाब, इसको नयाब की उपाधि प्राप्त थी और नहीं नयाब की। चालीसा में कहते हैं कि बहुत महत्वपूर्ण पोजीशन रखता था, चालीसा वाले फील्ड में बहुत महत्वपूर्ण पोजीशन ये रखा करता था। ठीक है, ओके, हाँ ठीक है बच्चा। मॉडर्न हिस्ट्री जो है वो ऑलरेडी चल रही है प्लस के बैच पे। आज आपकी तीसरी क्लास थी मॉडर्न हिस्ट्री की प्लस के बैच पे। आज ही तो हमने कार्नेटिक वॉर करा है, कहाँ हो तुम लोग? ठीक है, ये कौन था? नाइन्थ सुल्तान। अब ये नौवा, इसके बीच में तीन चार सुल्तान आए, कुछ एक महीने के लिए, कुछ दो महीने के लिए आए गए, बीच बीच में कोई मायने नहीं रखता, उसके बीच में कहीं से सवाल नहीं आता, कुछ नहीं हुआ था। इसके बारे में अगर हम देखते हैं तो ये क्या था? वजीर तक था, ग्रैंडसन का इसका वजीर था नासिरुद्दीन मोहम्मद का। अब इसने क्या किया था, बेसिकली आते ही इसने सबसे पहले क्या किया, चालीसा को इसने खत्म कर दिया, क्योंकि खुद ही चालीसा से निकल के आया था इसलिए चालीसा को खत्म किया। ऐसे कई इतिहासकारों ने लिखा है कि इसे इल्तुतमिश ने खरीदा था एज अ स्लेव के रूप में, लेकिन चूंकि इसकी रैंकिंग अच्छी थी और मतलब तरीका, बात करने का तरीका कह सकते हो या फिर लोगों को राज्य को अपने साइड करने का तरीका, बहुत जल्दी इसने पैसे कमा लिए और चालीसा वाले दल में ये शामिल हो गया था, दरबारियों वाले दल में क्या हो गया था, शामिल हो गया था। उसके बाद इसने बहुत सारे मिलिट्री कंपेन्स को भी लीड किया था, तो इसको बहुत सारी चीज़ों के बारे में आइडिया हो चुका था कि यहाँ पे चीज़ें जो हैं वो कैसे कैसे रन करती हैं। अरे यार तुम लोग का क्लास है, चलो फटाफट सारे लोग स्पेशल क्लास पे आ जाएंगे। ये थोड़ा सा बस इसका पार्ट बच रहा है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा है बलबन का। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आगे की तरफ, अब हम बढ़ेंगे इसके बाद आखिर कौन आएगा बलबन के बाद। और बलबन के बारे में दो चार चीज़ें हैं वो हम लोग कल वाली क्लास में हम लोग जान लेंगे। अभी फटाफट से आप लोग आ जाएंगे कहाँ पे, स्पेशल क्लास पे, जो कि आपकी है पाँच बजे। चलिए गाइस, उल्ग खान की उपाधि इसको मिली थी, नयाब की उपाधि और उल्ग खान की इसको उपाधि मिली थी। वही बारह सौ छियालीस से लेके ट्वेल्व फोर्टी सिक्स से लेके ट्वेल्व सिक्सटी फाइव तक इसका रूल रहा था, उसके बीच तक में, ठीक है। प्राचीन बालक तुम लोग तो पहले ये सारा इतिहास कवर नहीं कर रहे हो, फिर मॉडर्न एंशिएंट पहले ये कवर करो, medieval कवर करो। medieval में तुम लोग आते नहीं हो, थ्योरी क्लास में तुम लोग गायब हो जाते हो, एक क्लास में आओगे दूसरे क्लास में नहीं आओगे, ऐसे तुमको लगता है कंप्लीट हो पाएगा। देखो तुमको मैं बिल्कुल कहानियाँ नहीं पढ़ा रही हूँ, मैं तुमको बिल्कुल एकदम कहानी डीप में लेके नहीं जा रही हूँ, ट्रस्ट मी। मैं तुमको उतना बता रही हूँ जहाँ से तुम्हारे एग्जाम में सवाल बनते हैं, बस उसके आगे हम नहीं जाएंगे। तो थोड़ा सा बस ये जो पार्ट बच बच गया है यहाँ पे हम लोग उसको कवर करने वाले हैं, ठीक है। थोड़ा सा बस पार्ट है बलबन का, वो हम कल कवर कर लेंगे। साथ में कौन आएगा, खिलजी आएगा, आखिर वो कैसे आएगा, क्या सिचुएशन होंगी, उसके द्वारा क्या क्या चीज़ें फोर्स में लाई गई थी, क्या क्या चीज़ें जो थी वो जानी जाती हैं और कहाँ कहाँ से आपके सवाल बनते हैं। मार्केट रिफॉर्म हो गया, सैनिकों का चेहरा बनाने का काम हो गया, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग जानेंगे कल। Okay guys, bye bye, take care. And slides कहाँ हैं ये वाले, यहाँ पे मैंने सारे नोट्स वाले फॉर्म में एक्चुअली डलवा डाल दिए हैं।
ये मैंने कुछ क्वेश्चंस कर रखे हैं, अभी मैं तुम लोग को नहीं दूंगी। चलो थैंक यू, बिना स्लाइड का ही बोल देती हूँ तुम लोगों को थैंक यू। आगे मैंने कुछ क्वेश्चंस भी डाल रखे हैं ताकि मैं तुम लोगों को कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो भी मैं करवा दूंगी। कल जैसे हम बलबन का चैप्टर खत्म करेंगे और हम स्टार्ट करेंगे आगे, तो इस चैप्टर्स को भी हम लोग आपको करवा देंगे। So thank you guys, thank you everyone. अगर आप लोगों चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Do like, share and comment. कभी शेयर किया करो यार तुम लोग। चलो bye bye, take care everyone.